हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CDAC की तरफ से अपडेट आई है। यहाँ पे job vacancy है और आप में से जो भी एलिजिबल हो वीडियो को एंड तक देखना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से लेके सारी चीजें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। और अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सैटरडे की वीडियो में मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि आपका रिजल्ट क्या है गेट 2021 का, और आप में से बहुत सारों ने रिप्लाई किया था। काफी अच्छे रैंक आपके आए हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू एवरीवन जिनके रैंक्स बहुत अच्छा है और जिनके नहीं आए भाई मेहनत कर लेना, आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन आप में से जिनका रैंक आया हुआ है, अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे इस चैनल पे लाइव आके आप हमारे व्यूअर्स को कुछ टिप्स देना चाहो अपनी ओर से, क्योंकि अगर आप में से ही कोई रैंक लाता है तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी, आप हमारे सब्सक्राइबर हो तो यहाँ पे कुछ अगर आप अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहोगे लाइव आके तो आप मुझे मेल कर सकते हो। मेल आईडी मैं यहाँ पे आपको अटैच कर देता हूँ, अपना GATE स्कोर आप मेल कर सकते हो तो हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी। सो देख लेना अगर आप इंटरेस्टेड हो ना। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, CDAC की तरफ से वैकेंसी आई है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स वाले और कंप्यूटर साइंस वाले एलिजिबल होंगे, इवन एमसीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रांचेस इन्होंने स्पेसिफिक बताई नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो भी वैकेंसीज है वो कंप्यूटर साइंस के रिलेटेड है। तो आप में से जिन्होंने कंप्यूटर साइंस से नहीं किया हुआ है आप वीडियो को छोड़ सकते हो, लेकिन बस एक लाइक जरूर से कर देना। नाउ जैसा कि मैंने आपको बताया कंप्यूटर साइंस एंड इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो फोर्थ नंबर की वैकेंसी है जिसके अंदर आप में से जिन्होंने, अ, बी बीटेक एमसीए किया हुआ है, P E C S T D zero one software application developer की वैकेंसी है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और सेकंड यहाँ पे साइबर डेटा एनालिसिस की वैकेंसी है, फिर यहाँ पे network data centre, software development, network administration, P H P, Angular, applied A I, data analyst, network security, network security and data centre. इस तरीके से अलग-अलग वैकेंसी है Project Engineer से लेके Project Associate की, और मैक्सिमम सैलरी यहाँ पे 31,000 पर मंथ है। अगर आप यहाँ पे पूछोगे परमानेंट जॉब है या नहीं है, तो भाई यहाँ पे परमानेंट जॉब नहीं है, एक साल मिनिमम रखा जाएगा, उसके बाद ये एक्सटेंड कर सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे फाइनल ईयर एलिजिबल है या नहीं, तो भाई फाइनल ईयर यहाँ पे एलिजिबल नहीं, क्लियरली इन्होंने ग्रेजुएट मांगा हुआ है। इन्होंने कह दिया है कि अगर आपकी डिग्री अभी बाकी है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। यहाँ पे एप्लीकेशन फीस है जो कि है 500 रुपीस। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो आपको एप्लीकेशन फीस पे करने की जरूरत नहीं है। नाउ डेट्स के बारे में बात करते हैं तो मार्च 19 से ही शुरू हो चुकी है ये वैकेंसी, मतलब एप्लीकेशंस, और इसकी लास्ट डेट अप्रैल 8 है। और यहाँ पे आपको अगर अप्लाई करने में इंटरेस्ट है तो इन डेट्स के दौरान आप अप्लाई कर दीजिए, लेकिन सोच समझ के अप्लाई करना। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं। नाउ मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर लेते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन में यहाँ पे आपकी सबसे पहले टेस्ट होने वाली है, जिसमें एप्टीट्यूड, रीजनिंग और यहाँ पे डोमेन नॉलेज का यहाँ पे टेस्ट रखा जाएगा। नाउ उसके अंदर पैटर्न क्या रहेगी वो इन्होंने नहीं डिस्क्लोज की हुई है, लेकिन जो भी होगा एमसीक्यू मोस्ट प्रोबेबली एमसीक्यू ही रखेंगे।
उसके बाद फाइनल सिलेक्शन के लिए वो एक इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे। सो, ये सारी चीज़ें जो है इन्होंने यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर में बता दी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है फीस। अगर आप में से कोई ऐसा लगता है कि भाई अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको सिलेक्शन हो जाएगा, then you can apply, but अगर नहीं लगता है तो अप्लाई मत करना, क्योंकि आपके 500 रुपीज़ ऐसे ही वेस्ट चले जाएंगे। आपके पास काफ़ी टाइम है सोचने के लिए, बहुत सारी वैकेंसीज अपडेट्स आते रहते हैं, तो देख लीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है तो अप्लाई ज़रूर से करना। और एक्सपीरियंस डिजायरेबल में मांगा हुआ है, कंपलसरी नहीं, जिसमें कंपलसरी था वो मैंने अपडेट डिस्कस नहीं की हुई है। सो लास्ट डेट 8 एंड 9 है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे Online अप्लाई करना होगा आपको, जहाँ पे भी आप अप्लाई करना चाहो। जैसे कि यहाँ पे अगर बात करें तो उस पोस्ट पे क्लिक करके आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और लास्ट में आपको एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। CDAC की तरफ से ये वैकेंसी थी और आप में से बहुत सारे कंप्यूटर साइंस वाले हो, इंटरेस्ट रखते हो कंप्यूटर साइंस के रिलेटेड जॉब में, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।